हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम मेटल सेक्टर के स्टॉक्स के बारे में। SAIL, NALCO, Tata steel, Tata steel BSL और Shyam Metalics, इन पांच स्टॉक्स के ऊपर दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि इनके अंदर आपको बड़ी तेज़ी देखिए आज देखने को मिली। आज पूरा मेटल इंडेक्स आपको देखिए आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिला है। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि इनके आगे टारगेट्स क्या देखने को मिलेंगे और क्या दोस्तों यहाँ पे आपको मेटल और बढ़ते हुए देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि चाइना की तरफ से एक बड़ा अनाउंसमेंट हो चुका है। क्या अनाउंसमेंट हुआ है इसके बारे में भी इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आप चैनल से नए जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड फ्रेंड्स, आप चाहें तो हमारा दूसरा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, the Share Bazar. यहाँ पे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आते हुए देखने को मिलते हैं, इंटरेस्टिंग वीडियो आते हुए देखने को मिलते हैं, केस स्टडी आती हुई देखने को मिलती है। तो तीन वीडियोस देखिए अपलोड मैं कर चुका हूँ, जोमेटो के ऊपर, आईटीसी के ऊपर और हर्षद मेहता पोर्टफोलियो के ऊपर। आप इन तीन वीडियोस को भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप जाके चेकआउट जरूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले वो आपको चाइना की तरफ से क्या बात निकल के आई है METALS के ऊपर, ये दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, जो खबर निकल के आई इसमें साफ-साफ कहा जा रहा है कि another tariff on Chinese steel exports positive for Indian steel. तो देखिए सबसे बड़ी बात क्या है, आपको ये खबर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव देखने को मिलने वाली है इंडियन स्टील मार्केट के लिए, इंडियन मेटल कंपनीज के लिए, because China की तरफ से एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ बढ़ा दी गई है। और जब दोस्तों एक्सपोर्ट ड्यूटीज़ बढ़ती है तो ये पॉजिटिव रहता है हमारे इंडियन स्टील मार्केट के लिए, इंडियन मेटल मार्केट के लिए। और ये खबर जैसे ही देखिए निकल के आई आज, आज सारे Metal stocks ने आउट परफॉर्म करके दिखाया। सारे Metal share दोस्तों आपको भागते हुए नजर आए, because ये जो खबर है इसके कारण दोस्तों सिर्फ एक ही यहाँ पे बड़ी बात है कि इन सारे स्टॉक्स के अंदर एक पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिलेगा। देखिए TATA STEEL एक दिन के अंदर 6 से 7% की रैली दिखा रहा है। TATA STEEL BSL आप SAIL लेके चलिए, NALCO लेके चलिए, Shyam Metalics जो हाल ही की लिस्टिंग है, तो एक भी ऐसा स्टॉक नहीं था देखिए जो मेटल इंडेक्स में जो आपको 3 से 4% से ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिला। और ये खबर दोस्तों आज की नहीं, ये खबर बहुत पॉजिटिव है जिसका इफेक्ट बहुत तेजी से पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। METALS में देखिए जो सेल ऑफ आना था वो आ चुका, जितना कंसोलिडेशन होता हुआ देखने को मिलना था वो हो चुका, और अभी शेयर दोस्तों आउट परफॉर्म करने वाले जो हमको साफ-साफ देखने को मिल रहा है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे से। तो फ्रेंड्स स्टील अथॉरिटी देखिए 141.95 की आज की क्लोजिंग है, आठ रुपये दस पैसे आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है। 6.05% की तेज़ी आपको आज SAIL के अंदर आती हुई देखने को मिली है। SAIL डेफिनेटली मैं आपको दोस्तों कह सकता हूँ कि ये शेयर बहुत बढ़िया करता हुआ नजर आएगा। और सबसे बड़ी बात क्या है यहाँ पे SAIL के अंदर, या अब जो आपको सेल ऑफ आता हुआ देखने को मिलना था वो आ चुका। एक लंबे कंसोलिडेशन के बाद एक सौ चालीस रुपये के पार निकलता हुआ देखने को मिला है और 140 के ऊपर की आज हमको जो क्लोजिंग चाहिए थी वो देखने को मिल गई है। और जो पॉजिटिव खबरें जो आपको मैंने बता दी कि एक्सपोर्ट ड्यूटी बढ़ेगी, तो साफ-साफ दोस्तों इसके ऊपर तो एक पूरा डायरेक्ट इफेक्ट आता हुआ देखने को मिलेगा।
SAIL ने दोस्तों पिछले कुछ समय से भी लगातार बढ़िया करता हुआ देखने को मिला है और SAIL में दोस्तों स्पेशलिटी यही रही है कि ये शेयर दोस्तों रुकना नहीं जानता है। इस शेयर के अंदर जब भी हमको एक सेल ऑफ आता हुआ देखने को मिला है, वो सेल ऑफ सिर्फ बाइंग में तब्दील होता हुआ देखने को मिला है। लोअर लेवल्स पे लोगों ने अक्यूमुलेशन किया है और अब पूरे एक महीने के कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट देने जा रहा है दोस्तों ये शेयर। और ब्रेकआउट ऑलमोस्ट मैं कह सकता हूँ कि आज आपको आता हुआ देखने को मिल चुका है, जो कल भी कैरी फॉरवर्ड होगा। 143, 144 के आसपास का आज का हाई था और कल दोस्तों जैसे ये एक सौ पैंतालीस रुपये के ऊपर निकल जाता है, अगर कल बाजार बढ़िया रहते हैं, बिकॉज मुझे लगता है कि आज बाजार के अंदर जो अमेरिका के मार्केट रहेंगे उसके ऊपर आप नजर रखिएगा, वो बेहतरीन रहते हुए देखने को मिलने वाले। तो ये शेयर अनडाउटेडली आप मान के चलिए कल बेहतरीन करने वाला है। तो जिन लोगों को खरीदारी करनी है SAIL के अंदर, क्या पोजीशन बनानी है, चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे बड़ी बात क्या है, करंट लेवल के आसपास बाय करिए। करंट लेवल के आसपास दोस्तों यहाँ पे बाय करके चलिए, शेयर का लक्ष्य रखिए यहाँ पे आप कल के लिए, जो मुझे लगता है देखिए देखने को मिल सकता है वो होगा करीबन 145 टू 148 रुपीज़ का। एक सौ पचास रुपये का टारगेट दोस्तों क्यों मुझे लगता है कि देखने को नहीं मिलेगा, बिकॉज वो एक हर्डल है, माइंडसेट हर्डल है जो 52 वीक हाई भी है। अगर इसको कल 150 पॉजिटिव या अगर यहाँ पे ट्रेड करता है तो 150 पार करना कल इसके लिए मुश्किल है, लेकिन 145 और 148 दो टारगेट होंगे जिसके ऊपर ये स्टॉक जा सकता है। एसएल दोस्तों जो आपको यहाँ पे लगाना है वो लगा के चलना है करीबन यहाँ पे कल के लिए करीबन 138 रुपीज़ का। 138 का एसएल लगा लीजिए, 145 से 148 रुपये तक का लक्ष्य खरीदारी करने की मेरी सलाह है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे NALCO के ऊपर, यानी नेशनल एल्यूमिनियम के ऊपर। फ्रेंड्स नेशनल एल्यूमिनियम ये दूसरा शेयर था जो आज आपको आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिला है। इस स्टॉक पे मैंने आपको पहले भी देखिए कहा था कि आप इस शेयर को बेचना मत, ये शेयर एक one of the best stock है मार्केट के अंदर, जो भी आपको बहुत फेयर प्राइस पे मिल रहा है। फेयर प्राइस जानना दोस्तों बहुत ज़रूरी है और नेशनल एल्यूमिनियम जिस जितनी बड़ी कंपनी है उसके सामने दोस्तों प्राइस बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलता है। कंपनी के अभी दोस्तों क्यू फोर के नतीजे निकल के आए थे। क्यू फोर नतीजों के अंदर साफ साफ एक गाइडेंस थी कि कंपनी का जो यहाँ पे परफॉर्मेंस है वो आउटस्टैंडिंग है और परफॉर्मेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और आप मान के चलिए ये परफॉर्मेंस के कारण दोस्तों आपको शेयर के अंदर एक बड़ा इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को मिला है। अब करना क्या है दोस्तों नेशनल एल्यूमिनियम के अंदर सबसे बड़ी बात देखिए, शेयर ने आज फिर एक ब्रेकआउट दिया है और सबसे बड़ी बात आपको नेशनल एल्यूमिनियम के अंदर आज लगती हुई देखने को मिलेगी कि स्टॉक आपको अपना नया 52 वीक हाई बनाता हुआ देखने को मिला है। 93.45 का आज यहाँ पे 52 वीक हाई बना है, जो दिन का हाई भी था और स्टॉक अब आपको अपनी नई टेरिटरी में मूव करता हुआ देखने को मिला है। और सबसे बड़ी बात नोट करने लायक, 90 रुपीज़ के ऊपर की क्लोजिंग है, ऑलमोस्ट 93 के क्लोजिंग है और ये क्लोजिंग आपको कल गैप अप देने वाली है नेशनल एल्यूमिनियम के अंदर, क्योंकि स्टॉक दिन के हाइस के आसपास क्लोजिंग दिया है। हाइस के आसपास क्लोजिंग का मतलब क्या है, पहले आपको पता है काफ़ी बार मोमेंटम बना हुआ है, मोमेंटम बना हुआ है, मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा और ये शेयर देखिए कल भी आपको तेज़ी करता हुआ देखने को मिलेगा। तो जिनको दोस्तों खरीदारी करनी है वो क्या करें, करंट लेवल के आसपास बाय करें। शेयर का दोस्तों यहाँ पे कल का लक्ष्य रखिए करीबन 95 से लगाकर 97 रुपीज़ का और तीसरा होगा 100 रुपये का। ये शेयर मुझे लगता है कि 100 रुपये भी जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं होगी। स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है दोस्तों यहाँ पे आपको नेशनल एल्यूमिनियम के अंदर कल वो होगा करीबन 90 रुपीज़ का, 90 रुपये का एसएल, टारगेट 95, 97, 90, 99, 100 रुपीज़ तक का आपको यहाँ पे कल देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं TATA STEEL के ऊपर।
तो फ्रेंड्स TATA STEEL 1458 की क्लोजिंग, अगर सेक्टर लीडर दोस्तों इतना बेहतरीन चलता हुआ देखने को मिलेगा, एक दिन में सात परसेंट का मूव अगर सेक्टर लीडर दे देगा तो आप मान के चलिए मेटल पैक को बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा हाथ जिसका होता है TATA STEEL का, उसने आपको पूरी मदद कर दी है। सात परसेंट इंट्राडे में मूव बहुत बड़ी बात होती है दोस्तों, और आज ये भी आपको नए फिफ्टी टू वीक हाई लगाता हुआ देखने को मिल गया। आज TATA STEEL के अंदर दोस्तों जो चार्ट पैटर्न है वो चार्ट पैटर्न ये साफ साफ शो कर रहा है कि शेयर के अंदर एक बहुत बड़ा जोन आने वाला है। अब याद रखिए कि ऑल टाइम के जोन में अब स्टॉक आपको सबसे ऊपर तो रहता हुआ देखने को मिल ही रहा है, लेकिन अब पंद्रह सौ का ये तैयारी कर रहा है और पंद्रह सौ हो सकता है कि देखिए आपको इसी महीने आता हुआ देखने को मिल जाए। इसी महीने तो नहीं आएगा, लेकिन हाँ हो सकता है कि दोस्तों ये आपको अगस्त के फर्स्ट हफ्ते के अंदर आता हुआ देखने को मिल जाएगा। और ये स्टॉक पक्का दोस्तों यहाँ से बढ़िया मूव करने वाला है, क्योंकि कल भी मुझे लगता है कि देखिए मूव तो यहाँ पे आपको रहता हुआ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। और आज जो, जो हमको देखने को मिला है दोस्तों कि पंद्रह सौ रुपये का जोन टच कर ही देता, ऑलमोस्ट दोस्तों कर ही दिया था, लेकिन वहाँ से थोड़ा सा देखिए आपको रिवर्स करता हुआ देखने को मिला चौदह सौ अस्सी रुपये से। और कल यहाँ पे मुझे लगता है कि अगर तेज़ी होती है तो पंद्रह सौ रुपये का लेवल या तो कल आपको देखने को मिल जाएगा, या तो ये दोस्तों आपको अगस्त की एक्सपायरी में फर्स्ट डे, जो फर्स्ट डे यानी अगस्त की एक्सपायरी कल आपसे चालू होती हुई देखने को मिल जाएगी, और सेकंड टू थर्ड डे के बीच में आपको कल आता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो ऑलमोस्ट तेज़ी TATA STEEL में रहेगी। पंद्रह सौ का लेवल एक बार तो डेफिनेटली टच करने वाला है, तो खरीदारी करने की सलाह है। पंद्रह सौ रुपये का कल का लक्ष्य होगा। स्टॉप लॉस दोस्तों आपको जो यहाँ पे लगा के चलना है वो होगा करीबन फोर्टीन हंड्रेड एंड थर्टी फाइव का, चौदह सौ पैंतीस का एस एल। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे SHYAM METALICS के ऊपर, और फिर बात करेंगे हम टाटा, TATA STEEL BSL के ऊपर। फ्रेंड्स SHYAM METALICS में दोस्तों हमको साफ साफ ये देखने को मिला है कि आज जो तेज़ी देखने को मिली वो पैक इंटैक्ट देखने को मिली, लेकिन हाँ ये इतना ज़्यादा बढ़िया बढ़ता हुआ देखने को नहीं मिला। आपको चार परसेंट के आसपास तेज़ी तो दिखाई, लेकिन स्टॉक आपको फोर फिफ्टी का लेवल इतना आसानी से टच नहीं कर पा रहा है। एक बार देखिए चार सौ पचास रुपये के अबाउट निकल गया था, लेकिन अब स्टॉक वापस से देखिए थोड़ा सा कंसोलिडेशन के मोड में। और यहाँ पे आपको देखने को मिला कि टाइम टू टाइम स्टॉक ज़्यादा ऊपर जाता हुआ जाता हुआ देखने को मिल जाता तो फिर सेलिंग प्रेशर आ जाता था। तो इसके लिए एक रेजिस्टेंस है फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ का, या फिर कह सकते हैं कि एक रेंज पूरी चार सौ चालीस की जो इसके लिए रेजिस्टेंस के तौर पर काम करती है। लेकिन मुझे लगता है कि जिसके अंदर भी ये जोन बहुत आसानी से निकल जाएगा, तो खरीदारी करने की सलाह है। और SHYAM METALICS के अंदर मुझे लगता है कि एक बड़ा मूव आना चाहिए, और हो सकता है कि कल भी आ जाए। तो कल मेरी खरीदारी करने की सलाह है SHYAM METALICS के अंदर। साफ साफ दोस्तों देखिए हाल ही की लिस्टिंग कंपनी है, तो थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे वॉलेटिलिटी रहती है, थोड़ा बहुत देखिए एक्शन ज़्यादा रहता है आपको देखने को मिलता है। लेकिन हाँ ये इतना बढ़िया परफॉर्म क्यों कर रहा है, because देखिए कंपनी के अभी क्यू वन के जो नतीजे निकल के आए थे वो अनडाउटेडली बहुत स्ट्रॉन्ग थे, और वो दिखा रहे थे कि कमेंट्री कंपनी की काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और SHYAM METALICS का दोस्तों साफ साफ मुझे लगता है कि एक्सपोर्ट के कारण इसके ऊपर भी दोस्तों एक बड़ा इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। आज चार परसेंट के आसपास की डेफिनेटली तेज़ी दिखाई है, लेकिन हाँ इतनी बढ़िया तेज़ी मैं नहीं कह सकता बाकी सब Metal share को अगर मैं यहाँ पे कंपेयर करता हूँ तो। तो जिनको दोस्तों यहाँ पे खरीदारी करके चलनी है वो करंट लेवल के आसपास बाय करके रखें। शेयर का यहाँ पे लक्ष्य रखना है दोस्तों आपको कल के लिए, वो होगा करीबन यहाँ से फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ का। स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है यहाँ पे आपको कल के लिए करीबन four hundred and thirty two rupees का। अब बात करते हैं दोस्तों आखिरी स्टॉक के ऊपर, TATA STEEL BSL।
तो फ्रेंड्स TATA STEEL BSL ने भी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है। 97 के आसपास की क्लोजिंग है, आपको 6% के आसपास बढ़ता हुआ देखने को मिला है आज। TATA STEEL BSL में भी दोस्तों आज साफ साफ हमको बढ़िया तेजी आती हुई देखने को मिली। शेयर 98 के आसपास दोस्तों रेजिस्टेंस फेस करता है, वो हमको लगातार देखने को मिला है। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है, TATA STEEL BSL के अंदर की अब स्टॉक के अंदर दोस्तों यहाँ पे सौ रुपये का लेवल आता हुआ देखने को मिलने वाला है। सौ रुपये के लेवल से पहले इसने भी बहुत बड़ा कंसोलिडेशन दिखाया है और हो सकता है कि आपको कल सौ रुपये के आसपास जाता हुआ देखने को मिले। तो TATA STEEL BSL के अंदर भी दोस्तों तेज़ी इंटैक्ट रहने वाली है, खरीदारी करने की मेरी सलाह है। और ये शेयर मुझे लगता है कि एक सौ बीस रुपये के जोन आपको आने वाले सेशन में बहुत जल्द दिखाएगा। तो टारगेट रखिए यहाँ पे कल के लिए सौ रुपये का, स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना है यहाँ पे आपको TATA STEEL BSL के अंदर कल करीबन नाइन्टी फाइव रुपीज़ का। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.